Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत ही इजी है। ये एट रो पैटर्न है। ये लेडीज, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। ये मैंने डिजाइन का एक छोटा सा बेस बना लिया है। तो ये दो दो फंदों वाला पैटर्न है। तो इसमें मैंने ट्वेल्व फंदे लगाए हुए हैं, यानी बारह फंदे। आप अपने हिसाब से बॉर्डर बनाना और बॉर्डर के ऊपर अगर आप फंदे बढ़ाना चाहते हैं तो फंदे बढ़ा लें, फिर डिजाइन पैटर्न स्टार्ट करें। सबसे पहले पहले फंदे को स्किप कर लिया, फिर आगे हमने एक एक्स्ट्रा फंदा निकालना है। तो ये नीचे को ये पहला होल है, ये दूसरा होल है, दूसरे होल से हमने एक एक्स्ट्रा फंदा निकालना है। जैसे ये पहला है, इसको इसमें नहीं निकालना है, इससे नीचे वाला जो है, नीचे वाला दूसरा होल है, इससे हमने एक एक्स्ट्रा फंदा निकालना है ऐसे, और इसको हमने लूज ही रखना है। ये पैटर्न की फर्स्ट रो चली है। तो बॉर्डर के ऊपर पहले आप टू रो सिंपल लगा लेना, फिर फ्रंट साइड से डिजाइन पैटर्न स्टार्ट करना। तो दूसरे होल से ये एक्स्ट्रा फंदा निकाला और आगे दो फंदे हमने सीधे ही बुनने हैं। फिर से हमने पहला और ये दूसरा, दूसरे होल से फंदा निकालना है ऐसे, इसको लूज ही रखना है। आगे दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं। फिर से ये पहला होल है नीचे को और ये दूसरा है। फंदों के बीच से नहीं निकालना है कोई एक्स्ट्रा फंदा, सिर्फ फंदों के जो दो फंदे हैं इनके जो बीच वाले ही जगह है यहीं से निकालना है। ये पहला होल है और ये दूसरा होल है, ये पहला है और ये दूसरा होल है, यहीं से एक्स्ट्रा फंदा निकालना है ऐसे, इसको थोड़ा लूज ही रखना है। आगे दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं। हर एक दो फंदे के आगे से एक्स्ट्रा फंदा निकालना है, नीचे से दूसरे होल से निकालना है ऐसे। ये वाला पहला होल है और ये दूसरा होल है।
ऐसे। आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं। फ़र्स्ट रो में सभी फंदे सीधे ही बुनने हैं। जो डिज़ाइन पैटर्न वाला एक एक्स्ट्रा फंदा निकाल रहे हैं, वो भी सीधा ही बुनना है। सीधा ही निकाला है इसको भी। आगे सीधे फंदे निकाल लिए दो। फिर से हमने पहला और ये दूसरा, दूसरे होल से एक्स्ट्रा फंदा निकाल लिया ऐसे। लास्ट फंदा इसको भी बुन लिया। ये दो एज वाले फंदे हैं, इनमें कोई पैटर्न नहीं डालना है। सिर्फ़ जो बीच वाले फंदे हैं, इन्हीं में ही डिज़ाइन पैटर्न डालना होता है। आगे ये सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब हमने जिस फंदे को फ़र्स्ट रो में उठाया था ऐसे नीचे से, अब इसको बिना बुने ही उतार लेना है। आगे के फंदे बैक साइड है, इसमें उल्टे ही बुनने हैं सभी फंदे। आगे भी जिस फंदे को हमने फ़र्स्ट रो में नीचे से उठाया था एक्स्ट्रा फंदा, इसको सेकंड रो में भी ऐसे बिना बुने ही उतार लेना है इसको। ये पूरी सिलाई में ऐसे ही बुने जाएँगे। ये दो फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बुन लेना है, जो एक्स्ट्रा फंदा इसको ऐसे उठा लेना है। ये टू रो कंप्लीट हो गई है। अब आगे front side third row. Third row में अब पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब जो फंदे हम दो दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा उठाए हैं, अब इनको बुनना है। तो ये पहले जैसे ये चार फंदे बन गए हैं, दो ये एक्स्ट्रा हैं और दो ये बीच वाले हैं। अब इन चारों को बुनना है। तो पहले ये फ्रंट साइड है, ये बैक साइड है। बैक साइड से ऐसे सिलाई डालकर बैक साइड से बुनना है और एक फंदा निकाल लेना है। फिर फ्रंट साइड से इन चारों को ही सीधा बुन लेना है। ये पहले दो फंदे थे, अब दो ही रह गए हैं।
आगे दो फंदे हमने सिंपल ही सीधे बुनने हैं, इनमें कोई पैटर्न नहीं डालना है। फिर आगे जो ये दो एक्स्ट्रा फंदे हैं और ये दो बीच वाले सीधे फंदे हैं, इन चारों को अब बुनना है। तो पहले हम बैक साइड से, उल्टी साइड से इनको फंदा निकालेंगे एक ऐसे, फिर हम फ्रंट साइड से निकालेंगे आगे से। इन चारों को ऐसे, अगर फंदा ऐसे नहीं निकलता है आसानी से तो ऐसे भी निकाल सकते हैं इसको। तो ऐसे निकाल लिया, फिर सीधी तरफ को इसको ऐसे ले लिया ऐसे। आगे दो फंदे हमने सिंपल ही बुनने हैं। फिर आगे भी ऐसे चार फंदे बन गए हैं, दो एक्स्ट्रा हैं और दो बीच वाले हैं। तो इन चारों को इकट्ठा लेके पहले हम बैक साइड से फंदा निकालेंगे, फिर हम फ्रंट साइड से निकालेंगे ऐसे। ये थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। अब फोर्थ रो बैक साइड, तो बैक साइड में सभी फंदे हमने उल्टे ही बुनने। ये फोर रो कंप्लीट हो गई है, लेकिन अब फिफ्थ रो चलेगी। तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब हमने एक्स्ट्रा फंदा जैसे फर्स्ट रो में उठाया था, अब यहाँ पर नहीं उठाना है। इसमें पैटर्न पड़ा है तो इसमें अब नहीं डालना है, तो इनको ऐसे ही बुन लेना है सीधा। अब जिसमें हमने जिन दो फंदों में पैटर्न नहीं डाला था, अब इनमें डालना है। तो एक्स्ट्रा फंदा उठाना है। जैसे ये पहला होल है और ये दूसरा होल है, पहला होल छोड़ के दूसरे होल से एक्स्ट्रा फंदा उठा रहे हैं ऐसे। आगे दो फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं ऐसे। फिर आगे भी पहला होल और ये दूसरा होल, यहाँ से एक्स्ट्रा फंदा निकालना है। ये फंदे लूज ही रखने हैं। आगे के दो फंदे हमने सिंपल ही बुनने हैं। फिर आगे भी अब हम जिन फंदों में फर्स्ट सेकंड रो या थर्ड रो में हमने पैटर्न नहीं डाला है तो अब इनमें पैटर्न डलेगा।
पहला होल और ये दूसरा होल। जैसे ये ये वाला पहला होल है और ये नीचे वाला दूसरा होल है। यहीं से एक एक्स्ट्रा फंदा निकाला है। आगे के दो फंदे हमने सिंपल ही बुनने हैं। फिर पहला और ये दूसरा होल। अब इससे एक्स्ट्रा फंदा निकाल लिया। आगे के फंदे हमने सिंपल ही बुनने हैं, सीधे। अब यहाँ से हमने कोई एक्स्ट्रा फंदा नहीं निकाला क्योंकि हमने यहाँ पर पहले पैटर्न डाला हुआ है। अब ये लास्ट फंदा इसको भी बुन लेना है। अब ये सिक्स रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। आगे के फंदे दो हमने उल्टे बुनने हैं और जो हमने एक्स्ट्रा फंदा बुना हुआ है फ्रंट साइड में, अब इसको सिलाई के ऊपर ऐसे ही ले लेना है, बिना बुने ही उतार लेना है। आगे के फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। आगे का फंदा ये एक्स्ट्रा फंदा इसको सिलाई के ऊपर बिना बुने उतार लेना है। आगे के फंदे भी हमने उल्टे बुनने हैं। ये पूरी सिलाई में ऐसा ही बनता रहेगा। दो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बनना बुनना है और एक फंदा जो एक एक्स्ट्रा फंदा है उसको सिलाई के ऊपर ऐसे ही ले लेना है। ये सिक्स रो कंप्लीट हो गई है। अब सेवन्थ रो, सातवीं सिलाई चली है तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। आगे के दो फंदे हमने सिंपल ही बुनने हैं क्योंकि इनमें हम पैटर्न नहीं डाल रहे हैं। इनमें पैटर्न डलेगा जब आठ सिलाई कंप्लीट हो जाएगी, जब नौवीं सिलाई होगी तो इसमें पैटर्न डलेगा। आगे जो ये एक्स्ट्रा फंदा है दो और दो जो बीच वाले फंदे हैं, अब इनमें ये बैक साइड से एक फंदा निकालना है, फिर फ्रंट साइड से एक फंदा निकालना है। अगर आपका धागा मोटा है तो उसको आप घुमा के भी फंदा निकाल सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ से निकाला है, जैसे फ्रंट साइड से ऐसे, कई बार चार फंदे ऐसे निकालना होता है, कई बार ना निकले तो ऐसे भी निकाल सकते हैं आप। लेकिन ये फंदा अगर इधर को आ जाए, निकल जाए, तो इसको ऐसे घुमा के ऐसे ले लेना फिर से सिलाई के ऊपर ऐसे। अगर धागा पतला है तो वो सही तरीके से ऐसे ही निकल जाएगा।
अभी ये आगे भी चार फंदे हैं, इनको बैक साइड से निकालना है पहले। ऐसे, फिर फ्रंट साइड से निकालना है। ऐसे। तो इसमें हम ऐसे भी फंदा निकाल सकते हैं, लेकिन ऐसे थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है निकालना, पतला धागा भी तो निकल जाएगा ये। लेकिन ऐसे घुमा के भी निकाल सकते हैं इसको। ऐसे और फिर धागे को ऐसे ले सकते हैं आप, क्योंकि ये धागा मोटा है तो हमें दिखाने के, सिखाने के लिए धागा मोटा लेना पड़ता है। तो इसमें कोई पैटर्न ऐसा होता है वो जल्दी से नहीं निकलता है, क्योंकि पतला धागा कम दिखता है इसमें पैटर्न, इस करके मोटा धागा ही लेना पड़ता है। अब ये सेवन रो कंप्लीट हो गई है। अब एट्थ रो, जो आठवीं सिलाई है उसको हम सिंपल ही बुनेंगे। इसको सिंपल बुनेंगे तभी ये डिज़ाइन पैटर्न निकल के आएगा। डिज़ाइन निकल गया है, ये देखो कितना प्यारा डिज़ाइन निकल गया है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो कर दें, आपका धन्यवाद होगा। अगर आपको मेरा बुना हुआ डिज़ाइन पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.